दोस्तों, घर की कंस्ट्रक्शन करवाते हो तो पुट्टी तो हर लोग करवाते ही करवाते हैं, लेकिन जब भी पुट्टी करवाते हैं तो एक चीज दिमाग में आती आती है कि एक कमरे को या पूरे घर को पुट्टी कराने में कितना खर्चा आ जाएगा, लेबर का क्या रेट पड़ेगा और पुट्टी कौन सी अच्छी है और कितना प्राइस पड़ेगा। तो आज मैं वीडियो लेके आया हूं। एक कमरे की हम एग्जांपल लेंगे, दस बाई दस का हमारा कमरा है, उसमें पुट्टी कराने में कितना खर्चा आता है। देखो जी है क्या, सबसे पहले एक कमरा है हमारा, कोई दस बाई दस का कमरा है हमारा, ठीक है। ये आ गया हमारा दस बाई कमरा, दस फुट ऐसे है, दस फुट ऐसे है और दस फुट उसकी हाइट रखी है हमने, दस फुट मतलब दस बाई दस का हमारा कमरा है। आपका घर का जितना भी कमरा हो बारह बाई पंद्रह का और हाइट उसकी दस फीट है, ग्यारह बारह फीट जितनी भी है, ठीक है। हमारा भाई दस बाई दस का एग्जाम्पल ले रहा हूँ। सिंपल प्रोसीजर रहेगा जितना भी कमरा होगा। दस इंटू दस कर देंगे हम। सबसे पहले क्या किया, दस इंटू दस मैंने एक दीवार है हमारी, ये वाली दीवार ले ली मैंने, ठीक है। पहले ये दीवार ले ली, दस फुट लंबी है और दस फुट हाइट है, टेन इंटू टेन कर लिया, कितना हो गया हमारा, सौ स्क्वायर फीट हो गया। क्लियर, यहां तक सौ स्क्वायर फीट हो गया। अभी हमारी चार दीवारें, एक दो तीन चार, चार दीवारें, फोर इंटू हंड्रेड ये कर लिया, चार सौ स्क्वायर फीट हो गया। यहां तक क्लियर, चार सौ स्क्वायर फीट हो गया। अभी आती है हमारी सीलिंग, मतलब जो छत आ गया, छत पे भी हमें वो करवानी है। तो सीलिंग हमारी कितना, कमरा दस बाई दस का, तो वो भी दस बाई दस की होगी, तो दस बाई दस ही हो गया, सौ स्क्वायर फीट ये हो गया। यहां तक क्लियर, इतना हो गया। फिर हमारा जो घर है उसमें एक तो दरवाजा होगा कहीं से, ये दरवाजा आ गया, एक खिड़की है, विंडो प्लस डोर, ठीक है। जो विंडो है सात फुट लंबी है और पांच फुट हाइट है उसकी, तो वो हो गया पैंतीस स्क्वायर फुट। जो दरवाजा है सात फुट उसकी हाइट है और ढाई फीट का वो दरवाजा है, तो वो हो गया साढ़े सत्रह। दोनों को प्लस कर लिया, हमारा आया फिफ्टी टू पॉइंट फाइव, उनचास पॉइंट पांच हमारा स्क्वायर फीट खाली रहेगा। वो डिडक्शन रहेगी। क्या डिडक्शन रहेगी, मतलब वहां तो पुट्टी आने नहीं वाली है, ना खिड़की पे हम पुट्टी करते हैं ना दरवाजे पे। तो पांच सौ टोटल आया था, चार सौ दीवारों का आ गया था, सौ हमारा सीलिंग का आया था, तो चार सौ प्लस एक सौ कितना हो गया, पांच सौ, पांच सौ माइनस फिफ्टी टू पॉइंट फाइव ये आ गया, पांच सौ माइनस फिफ्टी टू पॉइंट फाइव आ गया, वो आ गया चार सौ सैंतालीस स्क्वायर फीट जो एरिया है हमारा, वहां पे हमें क्या करनी है, फॉल पुट्टी करवानी है। यहां तक क्लियर हो गया। अभी मेन चीज जो समझने वाली वो आती है, कोई भी बैग देखो, हम मेरे को कल भी पूछा जा रहा था कमेंट में कि सर कौन सी कंपनी की अच्छी है, जेके लक्ष्मी, जेके वॉल की अच्छी है, बिरला की अच्छी है, फिर नेरोलैक की अच्छी है, और मैं नेरोलैक की करवा रहा हूँ क्योंकि रेट थोड़ा कम है उसका, एशियन की अच्छी है, बर्जर की अच्छी है, जिसके साथ आप जाना चाहते हो जाओ, लेकिन जो इसके बाद वीडियो आएगी वो जरूर देख लेना, उसमें मैं आपको क्लियर आउट करूंगा कि क्या चीजें देख के आपको पुट्टी खरीदनी होती है। ऐसे जो मर्जी ब्रांड ले लो, सब ब्रांड अच्छे हैं, उनकी स्पेसिफिकेशन भी देख लेनी है, कितना एरिया कवर कर रही हैं, कितना पानी रेजिस्टेंट करती हैं, और कुछ काफी चीजें होती है वो अगली वीडियो में बात करूंगा।
तो एक जो किसी भी कंपनी की होगी वो अगर हम थंब रूल पकड़े, थंब रूल नहीं, ये प्रैक्टिकल किया होता है फिर ये बनते हैं। दो कोट अगर आप करवाते हो पुट्टी, एक कोट मार दिया दूसरा कोट, तो 12 से 15 स्क्वायर फीट एरिया में एक केजी पुट्टी लगती है। मतलब एक केजी पुट्टी से आप 12 से 15 स्क्वायर फीट एरिया कवर कर सकते हो, दो कोट करवाते हो। अगर तीन कोट करवाते हो तो एक केजी पुट्टी से 8 से 12 स्क्वायर फीट होता है कितना। और मेरे ख्याल में अगर मैं आपको दूं कि तीन कोट जरूरी नहीं है, दो कोट बहुत हैं। दो कोट के बाद आप प्राइमर कर लो। और कुछ आते भी हैं मेरे को मैसेज, सर दीवारों पर पहले प्राइमर करना जरूरी है। देखो हर पुट्टी के साथ ऐसा जरूरी नहीं होता, पुट्टी पे मेंशन होता है कि प्राइमर की कोई जरूरत नहीं है, आप दो या तीन कोट करके प्राइमर कर सकते हो या पेंट कर सकते हो, वो आप पे डिपेंड है, ठीक है। तो ये चीज है। तो दो कोट के लिए हम पकड़ते हैं, हम मोस्टली हम दो कोट करते हैं, दो कोट हमें करने हैं, एक केजी पुट्टी होगी 12 से 15 स्क्वायर फीट। अब नीचे आ जाते हैं, हमारा टोटल एरिया था चार सौ सैंतालीस स्क्वायर फीट और 12 स्क्वायर फीट एक केजी से हो रहा है, तो डिवाइड कर देंगे तो आगे हमारा सैंतीस पॉइंट पच्चीस, मतलब सैंतीस पॉइंट पच्चीस केजी हमें इस कमरे को पुट्टी करने में लगेगा। कितने? सैंतीस किलो हमारे पुट्टी लगेगी। वो कैसे निकली फिर से मैं क्लियर कर दूं जिनको नहीं समझ आया। चार सौ सैंतालीस हमारा एरिया था और दो कोट करने के लिए एक केजी पुट्टी लगती है बारह स्क्वायर फीट, मतलब एक केजी पुट्टी से बारह टू पंद्रह स्क्वायर फीट कर लेते हैं, मैंने बारह पकड़ लिया तो बारह से डिवाइड किया सैंतीस आया। मतलब हमारी जो पैकिंग आती है जहाँ किलो में आती है, पांच किलो में, बीस किलो में और चालीस किलो में, जितना बड़ा पैकेज आप लोगे, अगर चालीस किलो का लेते हो वो सस्ता पड़ता है, बीस किलो का लेते हो तो थोड़ा महंगा पड़ेगा, पांच का थोड़ा महंगा, एक किलो को और महंगा। तो चालीस किलो का बैग लेना है हमेशा। और मैं बात क्लियर कर दूं, चालीस किलो सैंतीस पॉइंट पच्चीस आया तो हमें चालीस किलो का अप्रोक्स चालीस किलो का बैग लग जाएगा, मतलब चालीस किलो एक कमरे में हमारी लग जाएगी। कितनी? चालीस किलो। तो एक बैग की कॉस्ट जो नेरोलैक की मैं बता रहा हूं वो सात सौ अस्सी रुपए का आता है, मतलब सात सौ अस्सी रुपए का आपको चालीस केजी पुट्टी मिलेगा। वैसे जेके का थोड़ा महंगा रहेगा, साढ़े आठ सौ का, फिर नौ सौ का, हजार रुपए का, ऐसा रहता है, मतलब वो डिपेंड करता है आप कौन सी लेते हो, वाटर प्रूफ जो, जो भी है। तो एक केजी का हो गया हमारा सात सौ अस्सी रुपया। फिर आती है लेबर पे, मेन चीज लेबर का क्या होता है, पहले थंब रूल देख लेना। लेबर क्या करती है, पांच से सात रुपए पर स्क्वायर फीट लेती है आपका, मतलब दो कोट अगर आपको करवाने हैं तो हर एक स्क्वायर फीट का वो पांच रुपए लेती है। अगर हजार स्क्वायर फीट आपकी कोई एरिया बन रहा है तो मतलब पांच हजार रुपया आपका किसका बना, सिर्फ आ, आ, लेबर का। क्लियर? तो पांच से सात रुपए पर स्क्वायर फीट है। हमारा टोटल एरिया था सात चार सौ सैंतालीस, चार सौ सैंतालीस इंटू पांच करेंगे तो वो आ गया दो हजार दो सौ सैंतीस रुपया हमारा इस कमरे को पुट्टी करवाने का खर्चा आ गया, क्योंकि लेबर कॉस्ट हमारी पांच से सात रुपए पर स्क्वायर फीट दो कोट के, तीन कोट का हो जाता है सात से दस रुपए, तो दो कोट ही करवा रहे हैं हम, तो ये हो गया दो हजार दो सौ सैंतीस रुपया। टोटल क्या हो गया सात सौ अस्सी, एक बैग हमने पुट्टी लगेगी उस कमरे में, प्लस दो हजार दो सौ सैंतीस रुपया हमारे लेबर लग गई, तो तीन हजार एक सत्रह रुपये, मतलब अप्रोक्स तीन हजार से बत्तीस सौ रुपया हमारा एक घर को पुट्टी करवाने में, एक कमरे को पुट्टी करवाने में खर्चा आ जाता है। यहां से क्लियर हो गया आपको। अगर आपको घर में आपको पुट्टी करवानी है एक कमरे में तो आपको तीन हजार रुपया पकड़ के चलना है। क्लियर? तो इसी तरीके से हम क्या करते हैं, निकालते हैं कि हमारा टोटल खर्चा कितना आता है। तो एक कमरे का आपको क्लियर आउट हो गया कि कैसे निकालना है, मतलब पहले एरिया चाहिए, फिर दो थंब रूल याद रखना, ये वाला है, ये, ये और ये, ये हमेशा याद रखें, काफी काम आने वाले हैं। तो इस तरीके से हम निकालते हैं। आई होप आपको क्लियर आउट हो गया होगा। कल की जो वीडियो रहेगी उसमें हम बात करेंगे कौन सी पुट्टी अच्छी है, क्या क्या चीजें आपको देखनी है पुट्टी लेने से पहले, और भी काफी चीजें जो आपको काफी हेल्पफुल होंगी। तो ऐसी वीडियोस देखते रहो, बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन दबा के रखो, क्योंकि ये ऐसी वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिलते रहेंगी। Thank you guys.